नमस्कार, दोस्तों! स्वागत है आपका हमारे यूट्फी fund चेनल से दोस्तों! आज हम बात करेंगे शूखा नारियल खाने के फाइदों के बारे में आप को हम सभी लोग नारियल स्वास्ते लाब से पी परिचिते हैं लेकिन क्या आव सोखे नारियल के लाब से आवगत हैं? सोखा नारियल पकवान बनाने के लिए इस्तिमल किया जाता है। पानी वाला नारियल प्रकरते की रूप से सोख जाने के बाद पूरी तिरह से गिरी युप्त हो जाता है, जिसे एक गोले के रूप में निकाल कर टक ली जाता है अवश्चता पढ़ने पर आप इसे फोड़ कर सकते हैं इसमें पानी नहीं होता है बलकि पानी ही सुकर नारिल के तेल का रूप ले लेता है आपको जानकर हैरानी होगी कि इस तेरे में बैड कोलेस्टोर नहीं होता और इसके कई सारी फाइदे हैं इसका इस्तिमाल दुनिया के कई हिस्सों में होता है ड्राई कोकोनेट में डाइटरी फाइबर, कोपर, मेगनिश्यम और सेलेनियम भी होता है और इसमें उच्छे पॉर्शी तब्तू होते हैं, इसके स्वास्ते लाब भी बहुत जादा है तो यह जानते हैं इसके फाइदों के बारे में दोस्तों आगे बढ़नेश पहले अगर बिता का आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकोन के जरूरत पा देना ताकि नए वीडियो के नोटिविकेशन सबसे पहले आपको मिल सेखेगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहला फाइदा ये हिर्दे के लिए बहुत लाबदाएगा ड्राइज कोक़नोट में डायेटरी फाइबर होता है जो की हिर्दे को हाल्धी बनाई रहता है जैसा कि आप जानते हैं पुरुष के शरीर में को 38 ग्राम डाइटरी फाइबर और महिला के शरीर को 25 ग्राम डाइटरी फाइबर चाहिए होता है और ड्राइ कोकोनट से शरीर की ये अवश्कताई पूरी हो जाती है मस्तिश्क की गती वीदी को सुधार में अगर आप उन ब्रेन को स्मार्ट बनाना चाहते हैं तो ड्राइ कोकोनट को अपने खुडाक में शामिल करें ऐसा कई रिसर्च में सावित हुआ है कि कोकोनट के सेवन से दिमाग तेज होता है और अलज्जाइमर जैसे घातक बिमार्या भी नहीं होती इम्योन सिस्टम को बूस्ट करते हैं इसमें 5.2 माइक्रोग्राम से लहने मोता है जो श्रीर की प्रतिरक्षा परनाली को मजबूत बनाता है इसे अपनी खुडाक में शामिल करने से श्रीर में कई रोग दूर हो जाते हैं प्रुषों में प्रजनेंट श्रम्ता बढ़ा है यह कोई दोस्तों मिठक नहीं है बलकि एक सब्त है कि नारील के सेवन करने से प्रुषों में रप पुंसकता दूर हो जाती है इसलिए अगर आपके श्रीर में रखती कमी हो तो आप ड्राई नारील के सेवन ज़रूर हो ज़रूर हो जाती है करें कहिंब कि क्यंसर के खतिर को कम करने अगर आपके परिवार में किसी को पहले कैंसर था तो आपका हमेशाят स्तरक्ता बर्तनी चाहिए खासकर महीला को जिनके यांप ब्रेश्ट यूर्क सामने हो वैसा नियुक्षों के उaign हूप ने मलेद करता है इसलिए आप इससे कब्ज, कौनी दस्त और बवासे की समस्य भी नहीं होती और साथ इसका कुछ दुश पर भाव भी नहीं पड़ता है गठिया ठीक करने में मदद करता है ड्राई कोकरणड के सेवन से गठिया ठीक हो जाता है और दर्थ से राम मिलता है च्योंकि इसमें कई मिनरल्स होते हैं ऐ में यह तो उत्रकों को स्वस्त रखते हैं और श्रीर को हेल्थी बिनाए रखते हैं इससे गठिया ठीक करने मदद मिलती है तो दोस्तों यह थे सूखा नारेल खाने के फायदी अमीद आपको जानकारी अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों महत्रों के साथ इसको शेय झाल